नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज शाला साथियों जारखंड के गुमला जिले में मानवता को शर्मसार करने वाली घटना घटी है दो नावालिक बहनों के साथ सामूहिक दुशकर्म हुआ है मामला विशुनपुर के गुर्दुरी थाना छेतर का है शुकरवार की शाम दो बहने अपने चचेरे भाई के साथ दशहरा मेला देख कर लोट रही थी इसी दोरान प्रेम नाम के एक युवक ने रास्ता रोका और चिर्खानी करने की कोशिश की इसका विरोध करने पर उसने अन्नी युवकों के साथ मिलकर चचेरे भाई को पीट कर वहगा दिया और फिर सामुहिक दुस्कर्म की घटना को अंजाम दिया अलाकि सूचना के अनुसार एक आरोपी ने ग्रफतारी के डर से आत्मात्या कर ली है गुमला सदर SDPO मनीश चंदरा ने बताया कि पुलिस को ये जानकारी शरीवार को मिली जिसके बाद ततकाल कारवाई करते हुए उन्हों दौनों बच्चियों को गुमला सदर अस्पिताल में मेडिकल टेस्ट कराया गया रिपोर्ट का इंतिजार किया जा रहा है बता दें कि जिस जगए पर गटना हुई है वह इलाका नकसल प्रवाबित है इसकी सीमा लाते हार से लगी हुई है उन्होंने बताया कि इस कोट में बच्चियों का 164 के तहद बयान दर्ज करवाया जाएगा उन्होंने बताया कि गुर्दुरी थाने में बच्चियों के बयान पर प्रात्मिकी दर्ज की गई है यानि कि F.I.R. दर्ज कर ली गई है S.D.P.O. ने बताया कि इस गटना को अंजाम देने वाले सभी आरोपी ट्राइवल समुधाय से हैं और इसमें ज्यादा तर युवक्त चापा कोना गाउं के बताया जा रहे हैं वहीं इस गटना के बाद ग्रामीन काफी आक्रोशित हैं और आरोपीयों को जंगलों में खोज रहे हैं इसके साथ ही पुलिस भी चापीमारी अभ्यान चला रही है साथ ही हमाप को बता दें तीन मोटर साइकलों पर सबार दस आरोपीयों ने उन्हें रोका और लड़कियों पर अशलील टिपणी की युवक्त के विरोध करने पर आरोपीयों ने उसके साथ मार पीट की आना कि हुआ है खुद को किसी तरह उनके चंगुल से छुडाने में कामयाब रहा और मदद के लिए अपने गाउं चला गया स्पी ने बताया कि बदमास दौनों लड़कियों को गसीट कर जंगल में ले गए और बारी बारी से उनका बलातकार किया स्पी ने बताया कि इसके बाद उन्होंने पीड़तों को पीटा उन्हें पास के दूसरे स्थान पर ले गए और फिर से उनसे बलातकार किया पीड़ता के रिष्टेदार और ग्रामीनों को मौके पर आते देख आरोपी ये वक्त भाग गए लड़कियां 10 आरोपीयों में से 2 की पहचान कर सकीं, जन्हें गरफतार कर लिया गया अन 8 आरोपीयों की पहचान हो गई है, उन्होंने कहा कि उन्हें से एक ने संभवता गरफतारी के डर से आत्मत्या कर ली तो साथियों इस मामले पर आपके जो विचार हैं आप हमें अपना कमेंट दे सकते हैं फलाल के लिए इतना ही आप देख रहे हैं नियूज शाला धन्नवाद